आज मनाया जारा जंगट और हमाई आशु भाई सामने अली छत पे हैं इंब्राइन भाई की इंब्राइन ने पेश लड़ाया यह देखे यह देखे कड़ गए और इधर से लड़ाएंगे छोटे सताध हिलमी यह देखे और सेफ भी है साथ में देखते हैं पेंड यह आशु लड़ा रहें पीछे भाईया उड़ा यह देखे जंगट आशु ने गद्धा बनाया अब वड़िया पेच देखे भाईया ने पीछे की इसके काट दिया रहे वह देखे पेच कर चुका है यह देखे और इम्रान भाई ने अपनी दूसरी पतंग छोड़ दिये अ है यह देखे दानिश की पतंग पर देखने मजा ले शम्रें हमारे आज बहुत तैयारी जया अर्मान भी है यह मैंभाई ठीक है कि को गद्ध मेलाई यह हैं बहुत बढ़़्या यह लड़ा है बहुत सिलाम यह देखे यह बहुत बहुत और आज पाइट पाईट इंग में दानिश भाई हमारे पतंगे लिप्टाएंगे दिखाते हैं कैसे पतंग लिप्टाते हैं यह देखे यह दानिश की पतंग है यह देखे पट्टीदार आगये वालुक सलाम मेरे अलीम भाई भी आगये यह देखे बाबु जी का पेज फिनने जा रहा है आज थोटे स्टाद बाबु जी पेज फेड़ते हैं देखे छोटे उस्टाद यह देखे लड़ाते हैं नीचे तो उपर नीचे पेज देखे लेके चले और बढ़िया पेज देखे गद्दा उनीने मारा लेकिन बाबु जी ने बहुत अच्छा पेज अपनी पतंग से यह कल लिया उदर आश अब बाबु जी लड़ाएंगे बाबु जी लड़ाएंगे पेज नीचे से लेखते हैं बाबु जी का पेज यह देखे और देखे पेज यह लड़ता हुआ पैट पीछे पाड़ा चप वाला देखे बाबु जी गद्दा और देखे बाबु जी पतंग टूटिए बाबु जी ने पेज काट दिया था इस से नीचे और उपर से आशू देखते जंगट देखे दोनों बलहाचे लाड़ी तेकि आश्यू ने गद्दा बनाया यह दे इम्रान भाई जा रहे हैं यह देखिए पेज लाते हो अर्मान भी अपनी पतंग उड़ा के जा रहे हैं यह देखिए मंज़ा भी अच्छा ला यूज चर्खी यह बशीर बेक की जो कि जंगट में इस्तिमाल हो रही है बशीर बेक की बाती है बहुत ही पड़े हां मंजा होता है अलीम भाई भी आगे पतंग उड़ा दी उनी ने अपनी पतंग तयार कर रहे हैं यह देखिए बाबुजी की पतंग देखिए चुटोटी पतंगे हैं यह मंजोली मंजोलिया लड़नी है पर सही हो गया सैफ का इम् यह देखिए हमजा पतंग उड़ा के जा रहे है यह लाल पतंग हमजा की और तक्या को उड़ा के आशु शैद उड़ा के है तो निश कहरे है हम लडाएंगे सैफ से पेज लड़ा है और देखिए इधर आशु भी अपनी पतंग लेकर आगा है फ्रेंट बहुत ही फास्ट पर देखिए और देखिए अंदर की तरफ देना लेते हैं एक लेक्ते पी जाटे पीसा पर लाते और आशु कैसे लाते है देखिए आशु ने लड़ा मैं सब्सक्राइब ने दोर फेकी अब बढ़िया पेज काट दिया फेंड बहुत ही शांदार पेज देगे फिर से काट दिया आशनी पता है थोड़ी खराब थी इसलिए गद्धा सीजा गया नहीं देखे जंगट के दिने काफी पतंगे उल लिए फेंड यह देखे पूरे आसमान में आपको पतंगी पतंगे दिखेंगी पेंड यह देखे बहुत अच्छी काइट फाइटिंग हो रही है और अब दानिश पेज राणाएंगे का पेज सेफ ने अपनी पतंग से तीन पेज काट दिया है यह देखे सेफ नीचे पेज फिरते वह देखते दानिश उपर देखे दानिश ने रखा अब यहां पेज देखेंगे दानिश ने पेज काट दिया बहुत शांदार और सेफ छूते ही अलग होगा है अब दबाएंगे तुमने तुमने जैसी चुआ वैसी कर दी बहुत ही शांदार हो देखेंगे फैयाद भी उपर आ गहें अपने अगले पेज के लिए दानिश चोटी रेंज है यह देखेंगे दानिश ने गद्दा बनाया भाईया नीचे लगातार चले आ रहे और देखेंगे बहुत है इसलिए पेज लगता हुआ देखेंगे रख लिया नंगा के बहुत बढ़िया अब पेज नहीं आया लेकर इम्रान भाई ने काट दिया बढ़िया बहुत बढ़िया अंदा पहता खाग दिया अब इनके पेज निखाएंगे आपको पतन अपनी छोड़ों के जा रहे हैं यह देखें अपनी पतन के जान एक दिन करता है नीचिया लाएं और लड़ा रहें आश्ओ फिर से और नीचे से अलीम है देखे पेशा लिया आश्ओस ने डेक्ते का कटतें अ-ग के पो जिए दो जाएंगे यह अलीम कट जाएंगे अलीम कट जाएंगे अब धीले पढ़ने कि आश्युने बलपल टाट डिया ये ये देखे अलीम में पड़ाया पेश काट डिया यह देखे साटार पेच इंव्रान भाई की पतंग कट गई है देखे, जबाए पतंग चली गई है यह देखे बढ़ा पदंग बादी होती ही चैतों से पतंगे ते नहीं हमाई तरह से चार पतंगे तनी और देखे चार पतंगे तनी देखे लिए लाओ अब बार चार नाइच और अपर से से पेच लाँ देखे अच आएप बढ़ा पश्याव ने काच जंश कटी है यह दो किना पäस लगाएनगे देखें श्याद का की पटकी अश्माइब लगा रहे लगा रहें देखते हैं, पेज बहार निकाल लिया सर्वाटॉ ताम भी पतंगे मंगवाई जा रही है, पतंगे यहां पर खतब हो चुकी हो, पतंगे जारे बाबुजी लेने, देखते हैं पतंगे बढ़िया पेज आशु ने काट दिया सर्व को कि रेंगे स्थब्द से कड़ें कि यह बहुत बड़ी यह देख्या ने जा रहा रहा है यह दो पीच काड़ दियें शूप फिर घद्दा मारते वह घद्दा मारते वह कंड़ेंbot पतंग के गद्दा मारते हैं अब देखें लेकिस आशु ने उपर की अधिक बढ़िया गद्दा मार के पेच काट जैदे कि आशु ने यह आशु की पतंग निकल के आरी और दानिश का पेच निकाल लें और देखें किस से पेच लगता आशु इसे लड़ेगा पेच इनका कि आशु ने जंगा ले रहे phi la पेच टेकिल आशके लें और देखें उपर से आशु और देखें कि आशु भाई ने अपने चार पेच पूरे अकल ली है इस पतंग से आशु बाई शुरुबात में ने कटे लेकिन उसके बाद चार पेज इस पतंग से आची उन्हें काट दी है क्या बतारे इम्रान भाई च्छतो वाली अधिया खतम हो गई है यह ब्रैड निकाल रहे हैं अब तो आपनी दूसरी पतंग उलाक के जा रहे हैं यह लेके पार करके जा रहे हैं तानिश ने भी अपनी एक पतंग खोड़ दी है बहुत तेज शौफ हो रहा है यहां पर जंड़त में नहीं उड़ा रहे हैं इम्रान भाई जाये गानी तीक रूड़े पतंग इन लोग भी वडा रहे हैं लोग अग्वार्य इनोंने अध्य आपनी पतंग शोटस्टाज स्याम पतंग लेके हम ज़डा देंगे याला तो देखेगा तो आगे हैं नीचे से सैफ अपनी पतंग लेके और यह देखे उपद राशु नीचे से सैफ पर नी बहुत अच्छा पेज आशु ने कटा था यह देखे जिए अपना कट्था लेकर चले और बढ़िया पेश शांदार फिर से एक बार बहुत बढ़िया अच्छा तो टूड़ गई पतंगे तूड़ गई यह देखे फेंड यह जा रही है पतंग तूटके पांच पेश काटे दिया शुने बहुत इसाद़ पेश लड़ता हुआ पहला पेश है और इंका पेश किसे लगला है इनका बिन नाम क्या पार इम्रान भाई से पेश ल तो इसा पार न तूड़ियो दिय जाए डाल तो किसे कान रुख रहा है अच्छुने थेल्हें पेश जार पहल फेलखे अक पार शान पेल आग कोinasan का इसादरिया और और बाधतो पार जोट बहुत किसे। तक हुआ उपार से हैं अर्मान था डर ने यह अर्मान की मानदार पतंग है और जब ले रहे हैं जंगल यह वाले हैं और यह अमलों की टीम है जंगल ले लिए बहुत शांदार अली और फिरेके मेरे जों देकर दिया अंदर कर रहा है चमकाया अंदर रखार मानने मारा है कि पहती अंदा कि अंदा दो पेश काट गिए जैद भाई ने और अब कौन लड़ाएगा शायद आशू जाचू फार करके जा रहे हैं इफ पर से आशू भाई है वर नीचे से जैद भाई है ने खीट पेश क्यादविगा भीनिया यहा वहले हैं पीच फज़ गया है फिर से एक बार दानिश का और दानिश आगे तारवाल ही भज़ा लिये गहे और देखते हैं दानिश के हाथ में पता है पेच निकल गया? ते नंगाय दे रहें जबर्दस्ती है देखे और पेज काट रहे हैं भाई हमें ना काट तो वो देखे आशू कट गया है पेज में थे ये बेच में थे और पेज कट गया अचू का कितने हो गहें तो पांच पैच हो गें प्रफ निए लगाने दाएं निचे हैं वो देखें सैफ का पेजी लागता हूँ अश्य लगातार अंदर जगा ले रहे यह देखें अधर लेते वाश्य कि अधर लगातार जगा ले रहे हैं अधर गद्ध बनाया और बढ़िया गद्धा फिर अधर निचित अब मारदी आश्यू ने वह देखें ते पेज काट दिया अपनी इस प्रक्राइब के लिए यह देखें लाड़ी जिलड़ी पतन्य उड़ाने की कोशिश कर रहे हैं जबी अधर रही है पतंग निकल के आएगी यह देखिए पतंग बाजी यहीं पर बंद होने आ लिए और देखते हैं देखिए दानिश आशुका आटवा पेज रोक पाते हैं के नहीं आख पेज लवागते वाश्य निया बनाया और बेगे फिर गद्डा मार दिया आट पेज काट दिया है आशुने इसी के साथी आर्ट पेज हो गए है इस पतंग से अधिम पेश लिख अधिगे बेढ़ाते बहूंद यह देखें पर शुकिन नव पेज कर दिया तो इस पाथि यह होता इतनी डोर जी है यह देखे है पूरे में बाबुजी एफसोस में लगेंगे पैसे मिलेगी मिलेगी बाबुजी आप नहीं मिलेगी बाबुजी कह रहे हैं गई पतंग आगे उदेगे जारी गली में आएगी मिल जाएगी पतंग गिरती है यह देखे गली में हाँ चलीगी वाँ लड़ा रहे हैं सैफ पेश लड़ा रहे हैं सैफ उपर से आगए हैं और देखे आशु नीचे देखा लेते हैं यह देखे सैफ दोरे चला रहे हैं देखते हैं आशु की पतंग कटती है के नहीं आज सैफ पताने ही कोशिच कर रहे हैं और देखे सैफ पता पाते हैं के नहीं कि अधिके सैफ कट गए फिर और राशु ने पिर काट दिया दस पेच हो गया इस पतंग से देखे पतंग देखे दो पतंगे लगती है वक्त पतंग कट नहीं रही है कोई नहीं काट पार आशु कर देखे पर इतनी डोट जंगट में ऐसे होता है यह देखे चरफियां खाली हो चुकी है यह देखे और दानिश पेच लगाने जा रहे हैं आशु ने अपने पतंग से 10 पेच काट दिया लगातार दस पर देखे लोटें आशु कट नहीं के ले के देखे चलें और उन्यच करद्ण माँकान अई तरस में थे लेकर देखे ते अ किसा पर लडाते है कि पर देखे यह देखे हैं टेकनिकल पे लडाते है क्यों सब्सक्राइब देखे ज़िए पट किया है थोड़ा सा पट किया है तो बढ़िया कत्था देखे आशु ने फिर मार दिया उनके उपर भी और लगातार 12 पेच हो गया है आशु की इस पतंग से फ्रेंट पतंग नहीं कटी अशु भाई की पतंग यह नहीं कटी और फिर मिलते हैं फिर नेक्